Hello everyone, welcome back to my channel Jyoti recipe. आज हम बनाएंगे गेहूं के आटे की बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी। इस वीडियो को फुल वॉच ज़रूर कीजिएगा, यकीन मानिए आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो वीडियो को प्लीज़ फुल वॉच ज़रूर कीजिए। तो यहाँ पे देखिए आपको ले लेना है एक कप गेहूँ का आटा, साथ ही इसमें हम डाल देते हैं लगभग दो चम्मच सूजी, ज़्यादा हमें ऐड नहीं करना है। यहाँ पे देख सकते हैं हमने दो चम्मच सूजी ले लिया है। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसे अच्छे से पेस्ट तैयार करेंगे। तो याद रखिएगा फ्रेंड, ज़्यादा हमें पानी एक साथ नहीं डाल देना है। इसे थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका अच्छे से हम पेस्ट तैयार करेंगे। ना तो ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए और ना ही ज़्यादा पतला होना चाहिए। देख सकते हैं इसी तरीके से हमें अच्छे से पेस्ट तैयार करने के बाद इसमें अब हम डाल देते हैं ऑनियन। एक मीडियम साइज़ का मैंने ऑनियन को चॉप कर लिया है। साथ ही इसमें हम डाल देते हैं एक मीडियम साइज़ का कैप्सिकम, इसे भी अच्छे से मैंने चॉप कर लिया है। फिर यहाँ पे देखिए मैंने टोमेटो ले लिया है, टोमेटो को भी बारीक काट कर लेना है आपको। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। थोड़ा सा फ्लेवर के लिए यहाँ पे देखिए हमने डाल दिया है अदरक ग्रेटर ग्रेट किया हुआ, साथ ही हरी मिर्च ले लेना है। साथ ही इसमें ऐड कर देते हैं हम जीरा, आधा चम्मच मैंने जीरा भी ले लिया है, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। काली मिर्च का पाउडर ऐड कर देते हैं, एक चौथाई चम्मच मैंने ले लिया है। साथ ही इसमें हम लाल मिर्च पाउडर भी ऐड कर देंगे, तीखा कम ज़्यादा अपने अकॉर्डिंग आप ले सकते हैं। ढेर सारा हरा धनिया ऐड कर देते हैं। अब इन सारी चीज़ों को हमें मिक्स करना है, उससे पहले हम इसमें नमक डाल देते हैं स्वाद अनुसार। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक छोटा चम्मच नमक भरकर ले लिया है। अब यहाँ पे सारे इंग्रेडिएंट्स मैंने ले लिया है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। आप चाहें तो अपने मनपसंद और भी वेजिटेबल्स ऐड कर सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो, घर में अवेलेबल हो फ्रेंड तो आप ले सकते हैं। जैसे हो गए पत्ता गोभी, साथ ही हम इसमें गाजर भी ऐड कर सकते हैं, जो भी आपको मनपसंद हो आप ऐड कर सकते हैं। अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। देखिए थोड़ा सा पानी की हमें ज़रूरत पड़ रही थी तो मैंने इसमें थोड़ा सा डाल दिया है ताकि अच्छे से हमारा पेस्ट तैयार हो जाए। इसे हम 10 मिनट के लिए साइड में रख देते हैं। उसके बाद इसे 10 मिनट बाद थोड़ा रेस्ट करने के बाद देखिए काफ़ी अच्छे से ये फ्लफ़ी हो जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से ये सेट हो चुका है हमारा मिश्रण। हमारा बैटर बिल्कुल परफेक्ट तैयार हो चुका है। तो चलिए अब फटाफट बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने कढ़ाई में तेल मैंने रख लिया है। तेल हमारा ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, मीडियम पे गर्म हो जाना चाहिए। तो देख सकते हैं मीडियम फ्लेम पे गर्म हो चुका है। इसे क्या करना है, अच्छे से पहले मिक्स कर लेते हैं, फिर कलछी की सहायता से इसमें हम डाल देंगे। बहुत ज़्यादा हमें नहीं डालना है, देख सकते हैं इसी तरीके से हमें डाल देना है। तो बहुत ही परफेक्ट ये शेप ले लेता है। अपने अकॉर्डिंग देख सकते हैं कितने मज़ेदार सी हमारी रेसिपी बनकर तैयार हो रही है। जब भी घर में छोटी-मोटी भूख लगी या फिर कुछ चटपटा सा नाश्ता बनाना हो फ्रेंड, इस तरीके से हेल्दी टेस्टी नाश्ता आप घर पर बना सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा चटपटा लगता है, सारे वेजिटेबल्स में स्वाद भी आ जाएगा, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगता है। तो फ्रेंड्स मेरी आज की रेसिपी आपको कैसी लग रही हो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें, और रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और दोस्तों में तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए, ताकि वेकेशन में ऐसी नई नई रेसिपी इंजॉय कर सकें।
यहाँ पे देखिए एक साइड अच्छे से सीख चुका है। थोड़ा चम्मच के साथ साथ आप ऊपर ऑयल डाल सकते हैं, कम तेल आप डाल रहे हैं तो, या चाहे तो आप इसे अच्छे से फ्राई भी कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं अलटते पलटते हुए इसे अच्छे से गोल्डन ब्राउन क्रिस्प होने तक हम इसे फ्राई कर लेते हैं। इस तरीके से हमारा देखिए काफ़ी अच्छे से गोल्डन ब्राउन से नाश्ता बनकर तैयार हो गया। काफ़ी ज़्यादा क्रिस्पी यम्मी लग रहा था। अब इसे हमने निकाल दिया है। इसी तरीके से हम दोबारा भी नाश्ता इसमें सब डाल देते हैं। देख सकते हैं बहुत ही फटाफट से ये रेसिपी बनकर तैयार हो जाती है और बहुत ज़्यादा चटपटी लगती है फ्रेंड। खाली लग रही है गेहूं के आटे की है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और क्रिस्पी बनकर तैयार होती है और बहुत ही चटपटा लगता है फ्रेंड। तो एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो देख सकते हैं इसी तरीके में सब सारे नाश्ते को मैंने तैयार कर लिया है। तो बिल्कुल परफेक्ट हमारा एकदम बढ़िया सा नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। यकीन मानिए ये गेहूं के आटे की बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सी रेसिपी बनकर तैयार होगी। तो चलिए फ्रेंड मैं तो जा रही हूँ खाने, आप लोग भी ज़रूर बनाइए। अगर आप लोग रहते यहाँ पे तो हम ज़रूर खिला देते हैं। तो चलिए फ्रेंड
तो एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक ले bye bye, take care, thanks for watching.